चलिए, स्वागत है आपका Yogendra Sahu Online Classes में। 500 ऑब्जेक्टिव सीरीज हम देख रहे थे, उसका ये लास्ट वीडियो है 10वां नंबर का। कई बच्चे बोल रहे थे कि सर बहुत स्पीड हो रहा है, बहुत स्पीड हो रहा है, समझ नहीं आ रहा है। तो वो उन लोगों के लिए है जो एक तो थोड़ा स्पीड मेंटेन करना पड़ेगा, आराम आराम से पढ़ने का समय ही नहीं, पहली बात, ठीक है। आप थ्योरी पढ़े होंगे तो थोड़ा बहुत ऑब्जेक्टिव समझ आ रहा होगा, और नहीं भी पढ़े होंगे तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि उसका एक्सप्लेनेशन देने की, ताकि चीज़ें समझ आ जाए। बहुत सारे टॉपिक ऐसे हैं जो हम कवर नहीं किए हैं, हमारे सिलेबस में नहीं दिया था, लेकिन ऑब्जेक्टिव में मिलेगा। जैसे राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना एन ए आई एस, ये आप अभी मंडी इंस्पेक्टर में जो पढ़ोगे ना, एग्रीकल्चर जो पोस्ट है असिस्टेंट डायरेक्टर, वो सब, उसमें ये सब पढ़ना पड़ेगा। लेकिन कुछ क्वेश्चन इससे रिलेटेड हैं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में है करके मैं उसको भी एक्सप्लेन कर रहा हूँ, उसके भी थ्योरी पढ़ा रहा हूँ, और एक लिमिटेड बता रहा हूँ, क्योंकि मैं जितना मुझे आता है उतना बता दूंगा तो ना आपके पास पढ़ने का समय है ना उसकी आवश्यकता है, ठीक है। तो जितना जरूरी ऑब्जेक्टिव में आ जा रहा है तो उसके उससे रिलेटेड मैं बातें बता दे रहा हूँ, ठीक है। 500 ऑब्जेक्टिव इसका दिए खत्म हो जाएगा, 500 600 जो भी कम ज़्यादा होगा, 500 बोले थे, थोड़े कम ज़्यादा हो गए होंगे, आई थिंक ज़्यादा ही हुआ होगा। तो ये आखिरी पार्ट, और फिर बेस्ट ऑफ लक, एग्जाम अच्छे से दिलाइएगा, ठीक है। और कोशिश करिए जो कंफ्यूजिंग वाली चीज़ें हैं उसको 2-3 बार 4 बार पढ़ के जाएँ, ताकि वहाँ गलती ना करें। चलो, भारत में राष्ट्रीय, यहाँ से क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, आई थिंक इससे पहले कर चुके थे। भारत में राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना एन ए आई एस को लागू करने वाली एजेंसी कौन सी है? भारत में राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना एन ए आई एस, इसका फुल फॉर्म है नेशनल एग्रीकल्चर इंश्योरेंस स्कीम, और ये national agriculture insurance company limited जो है इस स्कीम को चलाती है, ठीक है, ये इंश्योरेंस करवाती है। सर ये क्या चीज़ है? जितना ऑब्जेक्टिव और उससे रिलेटेड जितनी बातें हैं वो जरूरी है, मैं बता दे रहा हूँ। स्पीड थोड़ा सा मेंटेन करना पड़ेगा, आपको लग रहा है तो आप स्लो करके देख लो। आप अपना लाइफ इंश्योरेंस लेते हो, क्यों लेते हो? आपको कुछ हानि पहुंच जाए तो उसका पैसा मिलना चाहिए, कंपनसेशन, ठीक। हेल्थ इंश्योरेंस लेते हो, क्यों लेते हो? आप बीमार पड़ गए तो आपको प्रीमियम मिलना चाहिए। जैसे आमतौर पे 8-10 हज़ार 9-10 हज़ार का प्रीमियम, मतलब मेरे एज के आसपास में 8-9-10 हज़ार के प्रीमियम में 5 लाख रुपए तक का इंश्योरेंस कवर हो जाएगा। क्यों? तबीयत खराब हुआ, कुछ हो गया तो भैया मेरे जेब से पैसे नहीं जाने चाहिए, इंश्योरेंस कंपनी देगी। गाड़ी का इंश्योरेंस कराते हो, ठुक जाएगा तो उसको इंश्योरेंस मिलेगा। ऐसी सब चीज़ का इंश्योरेंस होता है। फसल का क्या? फसल का कौन इंश्योरेंस करेगा? अचानक से ज़्यादा पानी गिर गया, बाढ़ आ गया, सूखा हो गया, धरती फट गई, कुछ भी हो गया, फसल खराब हो गया, कीड़े लग गए, कौन कवर करेगा उसका? हो तो किसान तो उसी पे जीवन यापन उसका निर्भर है, ठीक है, उसको तो फिर मरने की स्थिति आ जाएगी। तो उसके लिए ही स्कीम लाया गया, नेशनल एग्रीकल्चर इंश्योरेंस स्कीम। इसको कौन लागू करता है? तो भारतीय कृषि बीमा कंपनी लिमिटेड, भारतीय इंडियन नहीं, नेशनल एग्रीकल्चर, हाँ ठीक है, कंपनी लिमिटेड ही है, ठीक, कंपनी लिमिटेड, भारतीय कृषि बीमा company limited, national agriculture insurance scheme corporation limited, ठीक है। इसका प्रीमियम एक डेढ़ से तीन परसेंट के बीच रहता है, मतलब जितना भी, अ, इंश्योरेंस कवर करना ना उसका 1.5 से 3% के बीच में रहेगा, और उतना अगर आप पैसा देते हैं तो आपका फसल जो है वो कवर हो जाएगा, ठीक है, इतना ध्यान रहेगा, भारतीय कृषि बीमा कंपनी लिमिटेड। अब ये बताओ कि ये क्या-क्या चीज को कवर करेगी, क्या-क्या चीज को कवर करेगी। अब इसमें ऑब्जेक्टिव आया तो बता दे रहा हूँ। पल्सेस, पल्सेस मतलब जितने भी दाल वाले हैं, दलहन फसलें, तिलहन फसलें, कोई अनाज वाला है, सीरियल्स, कोई कैश क्रॉप या <coughs> कमर्शियल क्रॉप है, नकदी फसलें बोलते नहीं, मतलब गन्ना हो गए, चाय हो गए, ये सारी चीज़ें, ठीक है। हॉर्टिकल्चर जितने भी बागवानी फसलें मतलब सब्जी भाजी, वो सारे के सारे फसल इसमें कवर होते हैं, किसमें, इस इंश्योरेंस में। और बड़े किसान होंगे, छोटे किसान होंगे, छोटे जोत वाले होंगे, बड़े जोत वाले होंगे, दोनों होंगे, सभी होंगे। इंश्योरेंस में बड़ा छोटा क्या, जितना ज़्यादा बड़ा होगा उतना और इंश्योरेंस कराने की जरूरत पड़ेगी। तो मेरे ख्याल से ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा आपका। इसका भारतीय कृषि कंपनी लिमिटेड, इसका आंसर है एनएआईएस का फुल फॉर्म भी मैंने बता दिया। बैंकिंग व्यवसाय, बैंकिंग विनियम अधिनियम उन्नीस सौ उनचास की किस धारा में है बैंकिंग व्यवसाय? देखो बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट में हमने उतना ही पढ़ा है जितना सिलेबस में दिया हुआ है। बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 छप्पन धारा है, छप्पन धारा में हमने छप्पनवा धारा ही पढ़ा हुआ है, और उससे छप्पन धारे में जितने पुराने धाराओं को मेंशन किया गया ना उतना थोड़े चीज़ें देख चुके हैं हम लोग, लेकिन पूरा बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट पढ़ना नहीं था। लेकिन यहाँ पे ऑब्जेक्टिव कुछ है तो थोड़ी बहुत बातें आपको बता देंगे, जैसे कंपनीज एक्ट से रिलेटेड भी कुछ बातें, बैंकिंग बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट से भी कुछ बातें, उससे रिलेटेड जितने हैं उसको बताएं। तो यहाँ पे मैं पाँच बी, पाँच सी, ठीक है, पाँच बी और पाँच सी में क्या है, पाँच बी ऐसा भी है, पाँच बी पाँच सी और धारा छः, इसके बारे में थोड़ा सा मैं बता देता हूँ कि है क्या चीज़ इसमें। तो पाँच बी से बी से रखना बैंकिंग, बैंकिंग का मतलब क्या होता है ये पाँच बी में बताया, बी से बैंकिंग क्या जाएगा, डेफिनेशन दो में नहीं है, डेफिनेशन पाँच बी में है। बैंकिंग का डेफिनेशन, बैंकिंग होता क्या है वो पाँच बी में है। तो बैंकिंग क्या होता है, क्या होता है बैंकिंग, जो उसका एक्चुअल डेफिनेशन है कि पैसा लेना, banking refers to the activity जिसमें क्या करते हैं हम पैसा लेते हैं, which we accept deposit and lend money for the purpose of investment और to give loan on the condition of repayable whenever required और व्हेनेवर डिमांडेड। ठीक है, जब पैसा मांगा गया उस समय पैसा देना है, उसी एवज में हम पैसा स्वीकार करते हैं। आप एफडी वगैरह करवाते हो कि सेविंग अकाउंट में पैसा रखते हो, तो एफडी करवा रहे हो मतलब बैंक को पैसा दे रहे हो, और बैंक वही पैसे को इन्वेस्ट करती है या दूसरे को लोन दे देती है, यही बैंकिंग का मतलब है। पांच सी में बैंकिंग कंपनी का मतलब बताया, कौन कंपनी होगी, बैंकिंग कंपनी का डेफिनेशन पांच सी में बताया। सर ये तब क्या है, ये बैंकिंग का डेफिनेशन है, which accept deposit to lend money, to give loan और टू इन्वेस्ट द मनी। ठीक है, तो ये बैंकिंग का मतलब है। तो ये क्या है, बैंकिंग कंपनी। बैंकिंग कंपनी कौन होगी, जो ऐसा ट्रांजैक्शन करती है, ठीक है, which involves in the transaction of this accepting and giving, accepting deposits and lending money. ठीक, वो बैंकिंग कंपनी का डेफिनेशन पांच सी में है। जैसे कोई भी बैंक हो गया तो बैंक सी में कवर होगा, उसका काम क्या है, बैंकिंग होता क्या है, वो पांच बी में है। ठीक है, धारा छह में ये सारे के सारे बैंक क्या काम करते हैं वो धारा छह में मेंशन है। क्या काम करेंगे, जितना भी आप बैंकिंग में सोच सकते हो ना, वो सारे काम धारा छह में मेंशन है। वो पूरा एक लिस्ट है, वो बताया नहीं जा सकता, लेकिन उसका ऑप्शन आप बना सकते हो अगर इधर क्वेश्चन आएगा तो। धारा छह में क्या है, पैसे आप डिपॉजिट करते हो बैंक में तो धारा छह में होगा, बैंक में तो ये काम होता है। आप लोन लेते हो, बैंक उसमें कवर है। चेक वगैरह से रिलेटेड कोई पेमेंट दे रहे हो, एक्सेप्ट कर रहे हो, सब होता है सिस्टम, वो भी उसमें कवर है।
ठीक है, डिबेंचर वगैरह, शेयर डिबेंचर, वो भी कुछ बैंकिंग कंपनी अदर एक्टिविटी भी करती है, अदर सर्विस भी देती है, वो सारी चीज़ें भी कवर है। तो सब चीज़ जो बैंकिंग में होता है सभी के सभी धारा छः में कवर है। ठीक है, तो ये मेरे ख्याल से क्लियर हो गया होगा। ये क्वेश्चन क्या पूछा था ये देख लो, बैंकिंग व्यवसाय बैंकिंग विनियम अधिनियम की किस धारा में है? बैंकिंग व्यवसाय, ठीक है, तो बैंकिंग कंपनी नहीं होगा, बैंकिंग जो डेफिनेशन है वो पाँच बी में है, और बैंकिंग कंपनी भारत में बैंकिंग व्यवसाय करें अधिनियम की किस धारा में इसका उल्लेख है? पाँच सी में। बैंकिंग कंपनी के बारे में पाँच सी में। बैंकिंग अधिनियम उन्नीस सौ उनचास की धारा छह क्या कहती है अभी बता दिया, साख पत्रों का निर्गमन करना, चेक ड्राफ्ट पत्रों का निर्गमन करना, जमाएं स्वीकार करना, उपयोग सभी अभी बताया नहीं बताया, बताया। बैंकिंग कंपनी अपने कार्यालय भवन के अतिरिक्त अन्य किसी अचल संपत्ति को आरबीआई की अनुमति के बिना कितने समय तक रख सकती है? सात साल। ठीक है, उसके अनुमति के बिना अगर पूछा जाए तो कितने साल? सात साल, याद रहेगा। ठीक है, याद रहेगा इतनी बातें। अब देखो याद रखना कि बैंकिंग कंपनी अपना जो ऑफिस है, ऑफिस के अलावा जितने भी अचल संपत्ति है, अचल नाम से क्लियर है, जो चल सके वो चल, जो नहीं चल सके वो अचल, जैसे लैंड हो गया, बिल्डिंग हो गए, ये सारे अचल संपत्ति में आते हैं। आरबीआई की अनुमति के बिना <coughs> कितने समय तक अपने पास रखती है? सात साल रख सकती है। और आरबीआई का अगर उसको अनुमति मिल जाता है तो सात प्लस पांच टोटल बारह साल, मतलब आरबीआई की अनुमति से पांच साल और एक्सटेंड करा सकती है। कौन से साल को? सात साल के। तो कोई भी अचल संपत्ति अपने ऑफिस के अलावा रख सकती है सात साल तक, और आरबीआई का परमिशन मिले तो पांच साल। क्या है उतना डीप में मत घुसना, बस इसको रखना। क्या ऐसे व्यक्ति को संचालक बनाया जा सकता है जो पहले से अन्य बैंक का संचालक हो? हाँ, संचालक मतलब डायरेक्टर बनाया जा सकता है, बिल्कुल बनाया जा सकता है। क्यों बना सकता है? अरे दूसरे बैंक में काम कर रहा होगा, वहां का डायरेक्टर इतना एक्सपीरियंस लेके आ रहा होगा, तो उसको इस बैंक का भी काम संभालेंगे, दे देंगे, तो उसको सिखाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, पहले से सीखा सुखाया है, पहले से मैनेजमेंट करके आया है, तो हमारे लिए काम आसान हो जाएगा। तो हाँ, क्या ऐसे व्यक्ति को संचालक बनाया जा सकता है जो पहले से अन्य बैंक का संचालक हो? बिल्कुल बनाया जा सकता है। बैंकिंग कंपनी अपने कार्यकाल भवन के अतिरिक्त अन्य किसी अचल संपत्ति को आरबीआई की अनुमति से कितने वर्ष तक बढ़ा सकती है? अभी बताया पांच साल। तो सर पिछले तो सात साल बताया, सात साल तक रख सकती है आरबीआई के बिना परमिशन के, आरबीआई के परमिशन के बाद पांच साल और बढ़ा सकती है, मतलब सात प्लस पांच बारह हो गया। प्रत्येक बैंकिंग कंपनी के लिए आवश्यक है कि उसमें पूर्णकालिक अध्यक्ष हो, यह किस धारा में उल्लेखित है? पूर्णकालिक अध्यक्ष ये दस बी में है। ठीक है, पूर्णकालिक अध्यक्ष जो है वो किसमें है? दस बी में है। और ये जो नियुक्ति होती है वो आरबीआई के पूर्वानुमति से होती है। ठीक है, आरबीआई के पूर्वानुमति से ये नियुक्ति होती है। ठीक है, धारा दस बी में किसके बारे में बता रहा है? पूर्णकालिक अध्यक्ष की नियुक्ति के बारे में बताता है। ठीक है, लेकिन ये आरबीआई के पूर्वानुमति से होता है, मतलब उसका पहले अप्रूवल लगेगा, उसके बाद इसकी नियुक्ति की जाती है। कौन से धारा में बताया गया? धारा दस बी में। ठीक है, याद रहेगा। बैंकिंग कंपनी के संचालक को किस विषय का ज्ञान होना चाहिए? सभी का, सहकारिता, बैंकिंग, लेखाशास्त्र, बैंकिंग से रिलेटेड जो भी काम पढ़ सकते हैं सबका ज्ञान होना चाहिए। अध्यक्ष का कार्यकाल कौन निश्चित करता है? संचालक मंडल, सचिव, रजिस्ट्रार या केंद्र सरकार? संचालक मंडल। संचालक मंडल क्या है? बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स। ठीक है, संचालक मंडल क्या है? बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स। ठीक है, याद रखना, संचालक मंडल क्या है? Board of directors. Clear. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
अध्यक्ष का कार्यकाल कितने वर्ष होगा? अध्यक्ष का कार्यकाल होगा पांच साल। <clears throat> कितने साल? पांच साल। सार्वजनिक हित के लिए आरबीआई किसी बैंक के उच्च अधिकारी को हटा सकती है, यह किस धारा में उल्लेखित है? छत्तीस में। छत्तीस ए नहीं होगा, छत्तीस ए ए है, छत्तीस क का, छत्तीस क का है, छत्तीस का तो दूसरा ही है, छत्तीस क का, छत्तीस क का जो है <clears throat> इसमें क्या बोल रहा है? आरबीआई किसी भी बैंक के उच्च अधिकारी को हटा सकती है, किस धारा में उल्लेखित है? बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट के थर्टी सिक्स क का में है। और ध्यान रखना, कैसे याद रखोगे उसको हटा सकता है, जिससे छत्तीस का आंकड़ा हो जाए उसको फिर हटा देना उचित रहता है। जिससे छत्तीस का आंकड़ा हो जाए तो छत्तीस के आंकड़े भगा देते, तो छत्तीस का का में उसको भगा दिए उच्च अधिकारी को। ठीक, क्लियर। आप रिवाइज कर लेना भैया वीडियो को ना, पुराना रिवाइज देख देख के कर करके उसको पढ़ लेना पीछे जाके, मैं रिवाइज नहीं करा रहा हूँ क्योंकि समय तो कम है। प्रबंधन व्यवस्था में सुधार लाने की स्थिति में आरबीआई अधिकतम कितने संचालकों की नियुक्ति कर सकता है? पांच संचालकों की नियुक्ति कर सकता है अधिकतम। बैंकिंग विनियमन अधिनियम शुरुआत में किस नाम से पारित किया गया था? मैं पहले बता चुका था कि पहले बैंकिंग कंपनी एक्ट के नाम से ये चलता था, बाद में कंपनी को रेगुलेशन में तब्दील कर दिया गया। ठीक है, कंपनी को रेगुलेशन में तब्दील कर दिया। कब? एक मार्च उन्नीस सौ छियासठ से। बैंकिंग विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ उनचास के तहत बैंकों को लाइसेंस देने की शक्ति, बैंकों को लाइसेंस देने की शक्ति केवल और केवल आरबीआई के पास है। बैंक का सारा काम वही देखता है। इनमें से किसे बैंकिंग विनियम अधिनियम उन्नीस सौ उनचास के तहत शामिल नहीं किया गया है? ये बैंकिंग वाला आई थिंक चौथा लेक्चर होगा, उसमें भी बैंकिंग सिलेक्टेड ऑब्जेक्टिव्स कवर है। तो उसमें मैंने बताया था कि प्राथमिक कृषि साख समिति उसमें कवर नहीं होता। केंद्रीय सहकारी बैंक भारत में किसके द्वारा नियंत्रित की जाती है? आरबीआई। बैंक जो है सब आरबीआई के द्वारा नियंत्रित की जाती है। सहकारी समिति अधिनियम उन्नीस सौ चार के तहत पंजीकृत पहला सहकारी समिति कौन सी थी और इसे किस वर्ष पंजीकृत किया गया था? तो कृष्ण सॉरी कृष्ण बोलता हूँ, कृषि ऋषि कृषि ऋण सहकारी समिति उन्नीस सौ पाँच का, उन्नीस सौ चार के तहत कृषि ऋण सहकारी समिति उन्नीस सौ पाँच। बीच बीच में और भी बहुत सारे अधिनियम हैं जो अमेंडमेंट वाले हैं, उसकी बात कर रहा हूँ। किस अनुभाग को जोड़कर सहकारी बैंकों को बैंकिंग विनियमन अधिनियम के दायरे में लाया गया था? तो मैंने बताया किसको बैंकिंग विनियम रेगुलेशन एक्ट के दायरे में लाया गया था, किसको? सहकारी बैंकों को। तो पहले चार भाग था, फिर बाद में पांचवा भाग लाया गया। पहले पचपन धारा थे, बाद में छप्पनवा धारा लाया गया, जिसमें सहकारी बैंकों पर ये चीज़ें लागू होंगी बोले। ठीक है, और कोई पूछे थे अनुसूची चार है पाँच है, पांच अनुसूची है जी, चार पाँच में कंफ्यूज हो रहे हो। बैंकिंग रेगुलेशन का बेयर एक्ट देखो ना, अनुसूची पाँच तक दिखेगा। ठीक है, अनुसूची पाँच तक मिलेगा आपको देखने को। ठीक, दस मार्च सोलह मार्च वो डेट याद है नहीं, याद रखना उसको सब। बैंकिंग विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ उनचास में बैंकिंग की परिभाषा दी गई है पाँच बी में, और बैंकिंग कंपनी की पाँच सी में। भारतीय बैंकिंग विनियमन अधिनियम में कुल कितनी धाराएं हैं? छप्पन धाराएं हैं, बना सकते हो। कितने भागों में बैंकिंग अधिनियम विभाजित है? कितने भाग में? पांच भाग में। अनुसूची कितने? पांच। आरबीआई ने किस वर्ष निगमी ऋण पुनर्गठन सीडीआर कॉर्पोरेट डेप्ट रिस्ट्रक्टिंग रिकंस्ट्रक्टिंग होगा स्कीम लागू किया? ये क्या है देखो, क्या जैसे पैसे दे तो दिए और निकाल नहीं पा रहे, वसूल नहीं पा रहे हैं, तो जितने डेप्ट है ना, सीडीआर लिखा हुआ है, सीडीआर है ना डेप्ट, कॉर्पोरेट डेप्ट रिस्ट्रक्चरिंग, तो भैया जितने पैसे हैं डेप्ट हैं, जो डूबत खाता है, डेप्ट मतलब उधार, उसको कैसे वसूलना है, पैसे लिए हैं उनको कैसे देना है, दिए हैं उसको कैसे लेना है, ये सारी चीज़ें 2002 के बाद से ये अस्तित्व में ही। आरबीआई ने किस वर्ष निगमी ऋण पुनर्गठन CDR corporate debt restructuring scheme लागू किया, तो ये 2002 से लागू किया। सर इसमें क्या है, तो इसमें 2002 नहीं यार 2001 है, सॉरी 2001, 23 अगस्त 2001 है, ठीक है, 23 अगस्त 2001 को है। अब इसमें स्कीम वगैरह रहते हैं, डायरेक्शन रहते हैं, दिशा निर्देश रहते हैं कि पैसे कैसे वसूल करना है, कैसे देना है। तो ये 23 अगस्त 2001 है, 23 अगस्त 2001 को ये लागू किया गया था, लाया था, लाया गया था, ठीक है। इसमें क्या होता है, पचहत्तर परसेंट एग्रीमेंट होना चाहिए, पचहत्तर परसेंट एग्री होने चाहिए क्रेडिटर्स लोग, ठीक, इस बात को भी याद रखना। किस वर्ष आरबीआई ने एनपीए दिशा निर्देश लागू किया था? एनपीए आया उन्नीस सौ बयानवे में, नरसिम्हन समिति थी नरसिम्हन उन्नीस सौ इक्यानवे में, नरसिम्हन कमेटी इसने रिपोर्ट प्रस्तुत किया, नरसिम्हन कमेटी ने रिपोर्ट प्रस्तुत किया उन्नीस सौ इक्यानवे में, और उसके तहत उन्नीस सौ बयानवे में ये एनपीए से संबंधित आरबीआई ने कुछ गाइडलाइंस जारी किए थे, नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स, ठीक है। तो ये कमेटी का नाम भी याद रखना, उन्नीस सौ इक्यानवे इसकी सिफारिश पर ही आया था। हानि वाली परिसंपत्ति मानी जाती है जो ना वसूली जा सके। देखो मैंने आपसे लोन लिया, मैं आपको पटा सकता हूँ, अभी पटाया नहीं हूँ किसी कारणवश, आपको पटा नहीं पा रहा हूँ, लेकिन फिर भी वो लॉस नहीं हुआ आपको, क्योंकि कभी ना कभी पटा दूंगा, लेकिन मैं दूंगा ही नहीं, मेरे से आप वसूली नहीं पा रहे हो, तो फिर वो लॉस हो जाएगा। हानि वाली परिसंपत्ति एसेट्स माना जाता है जो ना वसूली जा सके, ठीक है। तो केवल ए बी, केवल ए बी मतलब ये ऑप्शन थोड़ा ऐसा टाइप का दिया है, इसमें ए बी समझे, यही आंसर है। एग्जाम में ऐसे ऑप्शन नहीं मिलेंगे। अब दो ही ऑप्शन रखता, चार ऑप्शन रहते हैं, दो ऑप्शन को चार बनाने के लिए केवल ए केवल बी बोल दिया है, आंसर यही है जो ना वसूली जा सके। सीएसआर कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी की अवधारणा को कंपनी एक्ट 2013 की धारा के तहत कौन सी धारा के तहत नियंत्रित किया जाता है? 135, ठीक है, कौन सा? 135। एक और 136 नहीं, 136 नहीं, 139 का छः भी पढ़ना है आपको कंपनी एक्ट का, मतलब ऑब्जेक्टिव में आएगा। सीएसआर क्या होता है? Corporate social responsibility, corporate social responsibility सामाजिक उत्तरदायित्व। कोई बिजनेस करोड़ों अरबों कमा रही है, सुनना समझना, कंपनी कोई है करोड़ों अरबों कमा रही है, कहाँ से पैसा कमा रही है? समाज से तो कमा रही है क्या? हम जैसे आप जैसे लोगों से तो कमा रही है क्या कोई पैसा कंपनी? तो क्या उनका ये फर्ज नहीं बनता कि वो उनके लिए कुछ करें या समाज के लिए कुछ करें? फर्ज बनता है। उसी फर्ज के लिए कुछ परसेंट उनकी इनकम का समाज के कल्याण के लिए जाता है, ठीक है, समाज के कल्याण के लिए जाता है, वही उनका कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है। बहुत सारे काम सामाजिक उत्तरदायित्व के रूप में उन्होंने करते हैं, उसका निर्माण करते हैं, तो वही क्या है, सीएसआर है। तो कंपनी एक्ट के 135 में ये मेंशन है, कंपनी एक्ट के कौन से 135 धारा, धारा नंबर 135 में ये मेंशन है। और एक बात ध्यान रखना, ये जो आपका सामाजिक दायित्व है ये निभाना है, लेकिन भारत देश में बना दूसरे देश के लोगों को फायदा पहुंचा रहे हैं, दूसरे देश के समाज के लोगों को फायदा पहुंचा रहे हो, क्या मतलब? तो ये भारत देश के अंतर्गत रहना चाहिए, अगर भारत देश के अंतर्गत नहीं है तो फिर वो सीएसआर के अंदर कंसिडर नहीं किया जाएगा। वही है, कोई देशी या विदेशी कंपनी भारत के बाहर किसी देश पर अगर सामुदायिक लाभ के लिए कार्य करती है तो क्या उसे सीएसआर का हिस्सा माना जाएगा? नहीं माना जाएगा? नहीं माना जाएगा ना? हाँ, नहीं माना जाएगा, ठीक है, इसका आंसर हाँ है, मतलब नहीं माना जाएगा उसको।
मानव संसाधन ह्यूमन रिसोर्स की प्रमुख विशेषताएं क्या हैं? यह एक प्रबंध दर्शन है, यह मानव संसाधन का प्रबंध है, कर्मचारियों की योग्यता विकास में सहायक है, ठीक है, सभी है। ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट क्या होता है? ठीक है, एक प्रकार का प्रबंध दर्शन है, मानव संसाधन का प्रबंध है, ह्यूमन रिसोर्स का मैनेजमेंट है, कर्मचारियों की योग्यता विकास में सहायक है, ठीक है। मैनेजमेंट उसी के लिए तो किया जाता है कि प्रॉपर जितने भी रिसोर्स हमारे पास हैं इंक्लूडिंग ह्यूमन रिसोर्स, उसको प्रॉपर तरीके से मैनेज किया जाए, ज़्यादा से ज़्यादा लाभ लिया जा सके। उपभोक्ता सहकारी समिति का मुख्य उद्देश्य क्या है? उपभोक्ता सहकारी समिति का मुख्य उद्देश्य है उनके उत्पादकों को, प्रोड्यूसर्स को, उनकी जो भी प्रोडक्शन है, उपज है, उसका उचित मूल्य दिवाना दिलवाना। कृषि कर्म सहकारी समिति का मुख्य उद्देश्य क्या है? कृषि कर्म सहकारी समिति का मुख्य उद्देश्य है किसानों को कृषि उपकरण और बीज उपलब्ध कराना, किसानों को वित्तीय सहायता प्रदान। अच्छा, ये तो क्वेश्चन नहीं है। छत्तीसगढ़ सहकारी सोसाइटी अधिनियम उन्नीस सौ साठ के तहत संस्थाओं का वर्गीकरण किया जाता है, दोनों संरचना के आधार पर भी, उद्देश्य के आधार पर भी। संरचना के आधार पर तीन है, उद्देश्य के आधार पर तेरह है। उद्देश्य के आधार पर सहकारी संस्थाओं में कितने प्रकार के होते हैं? उद्देश्य के आधार पर तेरह है, इसमें ऑप्शन में नहीं है, ये तीन को तेरह कर लेना। विपणन सहकारी समिति का मुख्य, विपणन मतलब होता है मार्केटिंग, जो मार्कफेड है विक्रम सहकारी समिति, तो मार्केटिंग वाले का काम ही क्या है? उसको उपज को बेचना, मार्केटिंग करे ताकि बेचना, सदस्य सदस्यों की उपज को बेचना। एक सहकारी समिति के सदस्य होने के लिए क्या आवश्यक है? तो भैया उसके नियम कानून को पालन करना, उसमें जो क्वालिफिकेशन दिए होंगे उस क्वालिफिकेशन को पालन करना। तो सदस्यों को सहकारी समिति के उद्देश्यों और नियमों का पालन करना होगा, ये सदस्यता के लिए आवश्यक है। प्रबंधकीय अर्थशास्त्र के आधारभूत सिद्धांत क्या है? Basic fundamental of management economics या मैनेजरियल इकोनॉमिक्स। तो अवसर लागत सिद्धांत, वृद्धिशील सिद्धांत, समय संदर्भ सिद्धांत, एक पूरा एक चैप्टर है, तो इसको बस इतना पढ़ लेना। अवसर लागत सिद्धांत, वृद्धिशील सिद्धांत, समय संदर्भ सिद्धांत सभी इसमें शामिल है। वित्तीय अंकेक्षण की प्रक्रिया डैश से शुरू होती है। वित्तीय अंकेक्षण की प्रक्रिया, फाइनेंशियल जो ऑडिट होता है उसकी प्रक्रिया नियोजन प्लानिंग से संबंधित होती है। अभी जो क्वेश्चन पूछा ना उसके अलग अलग कंटेक्स्ट हो सकते हैं कि कहाँ से शुरुआत हो सकती है, तो वो उस कंटेक्स्ट के हिसाब से यहाँ पे प्लानिंग आंसर ले लिया है। क्वेश्चन को कोई तुक नहीं बन सकता, उसको एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता। भारतीय कंपनी अधिनियम मतलब इंडियन कंपनी एक्ट 2013 की कौन सी धारा है? पहले उन्नीस सौ छप्पन चलता था ना, अभी अपडेट होकर दो हज़ार तेरह वाला हो गया। कि कौन सी धारा कंपनी के पंजीकरण की तिथि से, ये सीधा मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ क्या होता है। जैसे रजिस्ट आरसीएस होता है ना, registrar of cooperative society, registrar cooperative society, तो वैसी कंपनीज एक्ट के तहत जो कंपनी पंजीकृत होती है उसके लिए भी रजिस्ट्रार होता है, रजिस्ट्रार से पंजीकृत कराना होता है, ठीक है। अब आप पंजीकरण करा लिए, रजिस्ट्रेशन हो गया आपकी कंपनी का, ये कंपनी था उसका क्या हो गया, रजिस्ट्रेशन हो गया। रजिस्ट्रेशन होता है उसमें बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की नियुक्ति होती है, संचालक मंडल, ठीक है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की भी नियुक्ति होती है। और एक महीने के अंतर्गत, एक महीने के अंतर्गत ऑडिटर नियुक्त करना होता है, लेपक लेखा परीक्षा ऑडिटर की नियुक्ति कर, करनी होती है। तो ये कौन सी धारा मेंशन है पूछा जाए, कौन सा धारा बताता है, एक सौ उनचालीस का सबसेक्शन छह।
कंपनीज एक्ट का 139 सबसेक्शन 6, ठीक। सर इसमें इतने सारे धाराएं पढ़े, इतना धारा पढ़ते तो फिर समय खराब हो जाता, समय खत्म हो जाता, ठीक है। आप सी एस सी एस सब बन जाते हैं लेकिन ये सहकारिता एग्जाम नहीं निकाल पाते क्योंकि इतने सारे धारा हैं इसमें कंपनी में। गृह निर्माण सहकारी समिति का मुख्य उद्देश्य क्या है? भैया सस्ते आवास दिलाना, ऑप्शन देख लो कहाँ पे, सदस्यों को सस्ते आवास उपलब्ध कराना। उत्पादक सहकारी समिति का मुख्य उद्देश्य क्या है? उनकी उपज को उचित मूल्य दिलवाना, रिपीट हो गया। संघीय सहकारी समिति का मुख्य उद्देश्य क्या है? संघीय का उन सहकारी अलग अलग <coughs> सहकारी समिति होंगे, उनके बीच संयोग और समन्वय को बढ़ावा देना। कोई भी व्यवसाय स्वयं नहीं चलती, एक डेफिनेशन टाइप का है। एक रॉबिन्सन नाम के व्यक्ति थे, रॉबिन्सन से ना रोबोट याद कर लेना, रोबोट ये क्या बोलता है, कोई चीज अपने आप नहीं चलता, चलाना पड़ता है। रोबोट को भी अपने आप नहीं चलता, चलाना पड़ता है, सब इरेल कर लेना। तो ये डेफिनेशन किसने दिया था? रॉबिन्सन। क्या बोल रहा है, कोई भी व्यवसाय स्वयं नहीं चलता, चाहे वह संयोग की स्थिति में हुई क्यों ना, उसको चलाना पड़ता है, उसके पीछे मेहनत करना पड़ता है। तो ये कौन बोलता है? रॉबिन्सन। रोबोट से याद रख लेना, याद रह जाएगा। <coughs> सॉरी। नीति निर्धारण कार्य किसका है? नीति निर्धारण मतलब पॉलिसी मेकिंग या डीसी डिसीजन मेकिंग। तो देखो मैनेजमेंट होता है ना, मैनेजमेंट जो मैनेजमेंट का काम करता है, ऑफिस का, कंपनी का, किसी का भी मैनेजमेंट का काम करते हैं, तो अलग अलग लेवल पे मैनेजमेंट का काम किया जाता है, low level, medium level, high level. तो जो भी पॉलिसी बनाने का काम होगा, क्या सोचो निचले स्तर के लोग बनाएंगे, जो निचले स्तर में जो एम्प्लॉय बैठ के काम कर रहे हैं उन लोग बनाएंगे कि ऊपर टॉप लेवल मैनेजमेंट में बैठे उन लोग बनाएंगे? तो हाई लेवल मैनेजमेंट का काम है ये पॉलिसी बनाना, डिसीजन मेकिंग, पॉलिसी मेकिंग का सब काम हाई लेवल मैनेजमेंट का है। दूसरे व्यक्तियों से कार्य कराने की युक्ति, ये मेथड क्या है? मैनेजमेंट कहलाता है, ठीक है, मैनेजमेंट कहलाता है, प्रबंध। जब रेटिंग सुपरवाइजर ग्राहक और समकक्षों से प्राप्त की जाती है तो ये क्या कहलाता है? रेटिंग। रेटिंग मतलब जैसे रेटिंग होता है ना भैया, 5 स्टार दो ये। अच्छा एक चीज़ और, ये 5 स्टार से याद आ गया, जो मेरे ख्याल से 10वां वीडियो आते आते देखते देखते बहुत कम ही लोग देखे होंगे। तो एक गुजारिश है कि आप गूगल मैप पे Yogendra Sahu Classes सर्च करोगे ना तो आपको मेरा ऑफलाइन एड्रेस मिलेगा, उसमें जाना, 5 स्टार दे देना और थोड़ा बहुत लिख देना जो भी अच्छा लगे। और गूगल प्ले स्टोर पे भी रेटिंग का रहता है, उसमें भी रेटिंग दे देना 5 स्टार, ठीक है। चलो, तो रेटिंग सुपरवाइजर ग्राहक और सबको, मतलब 360 डिग्री का मतलब बता देता हूँ। 360 डिग्री फीडबैक किसको बोलते हैं? 360 डिग्री फीडबैक मतलब कंप्लीट फीडबैक, जो आपको, आप एंट्री आए, कोई ग्राहक आया, ग्राहक का सब काम हो के पूरे सब चीज़ का उसने रिव्यू दिया, रेटिंग दिया, उसको बोलते हैं 360 डिग्री। 360 डिग्री मतलब पूरा ऐसे घूम के, तो सभी चीज़ का रिव्यू देना 360 डिग्री कहलाता है, 360 डिग्री फीडबैक। संकट के समय में वाणिज्यिक बैंकों की जो आरक्षतियां बतौर बफर चलने दी काम करती वो क्या है? बफर के रूप में ये S L R C R R क्या होता है? ये सी एस आर नहीं होगा, सी आर आर होगा। R T G S N E F T, R T G S N E F T तो चेक वाला है, ये कोई मतलब नहीं। संकट के समय वाणिज्यिक जो कमर्शियल बैंक होते हैं उसके जो रिजर्व्स हैं वो बफर के रूप में काम करते हैं। कौन सा निधि उसका बफर के रूप में काम करता है, कौन सा रिजर्व बफर के रूप में काम करता है? सी आर आर क्या होता है? कैश रिजर्व रेशियो है ना, नकद आरक्षित अनुपात, जिसमें केवल और केवल कैश होता है। मतलब बैंकों को अपने टोटल डिपॉजिट का वो हिस्सा, जैसे सपोज 4% अगर सी आर आर है, 100 रुपये बैंकों के पास डिपॉजिट है, तो 4 रुपये ये कैश के रूप में रिजर्व रखेगा, इसको खर्चा नहीं करेगा, किसी दूसरे को उधारी नहीं देगा, ये 4 रुपये रखेगा। किसके पास? अपने पास कि आरबीआई के पास? आरबीआई के पास।
एक वैसे होता है S L R, statutory liquidity ratio. इसमें मान के चलो ये बीस परसेंट है एस एल आर, ये ज़्यादा परसेंट होता है, सी आर आर कम होता है, ये ज़्यादा होता है। एस एल आर मान के चलो बीस परसेंट है, तो एस एल आर क्या तो स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो, वैधानिक तरलता अनुपात। बैंक अपने टोटल डिपॉजिट का चाहे कैश के रूप में, चाहे गोल्ड के रूप में या सिक्योरिटीज के रूप में अपने पास रखेगा, ठीक है, अपने पास रखेगा, इसको पैसा बेच बेच के खा नहीं जाएगा, मतलब किसी दूसरे को उधारी नहीं देगा, ठीक है। तो भैया ये सीआरआर काम आएगा कि जब उनके पास पैसे नहीं रहेंगे तो अचानक से जरूरत पड़ी तो नीड में इमरजेंसी में ये पैसा तो आरबीआई के पास है, कहाँ से मांगेगा ये पैसा, ये सारी चीज़ इसके पास रहती है तो वो बफर के रूप में काम करती है, ठीक है। नहीं तो अचानक से सोचो मैं बैंक हूँ, आप लोग कस्टमर हो मेरे, आपसे मैं एक करोड़ रुपए लिया और वो एक करोड़ का एक करोड़ मैं लोन दे दिया उधारी। अब आप लोग एक करोड़ रुपए मैं मांगने आ गए तुरंत, तो मैं भैया कहाँ से पैसा लेके आऊँगा, मैं तो दूसरे को दे डाला हूँ। तो वो बफर वो रिजर्व के रूप में रखना पड़ता है सीआरआर और एसएलआर के रूप में, ठीक है। तो आंसर उसका क्या होगा, एसएलआर। जिस कार्ड से बैंक को उच्च ऋण जोखिम होता है वो कार्ड है क्रेडिट कार्ड। क्रेडिट कार्ड दे तो देते हैं भैया, लेकिन कोई लोग डिफॉल्टर घोषित हो जाते हैं, पटाते नहीं, अरे ठीक है एक बार खर्चा कर लो, हो गया। तो क्रेडिट कार्ड में, डेबिट कार्ड में क्यों नहीं? अरे डेबिट कार्ड में तो पैसा पहले से रहेगा तभी निकलेगा, तो उनको काहे नुकसान होगा, क्रेडिट कार्ड में नुकसान हो जाता है, ठीक है। चेक जिसके जारी होने की तारीख से छह महीने पूर्व है वो गताविधि चेक। ये गताविधि क्या होता है? <coughs> गताविधि ये आई थिंक इसकी बात कर रहा है, छह महीने नहीं होगा, तीन महीने। जैसे कोई आप चेक देखना, बैंक बैंक अकाउंट तो खुला होगा ना, चेक देखना तो valid up to three months from the date of issue of cheque ऐसे लिखा रहता है। वैलिड कितने, वैलिडिटी कितने रहती है उसकी, तीन महीने की। मतलब मैं सपोज आपको आज चेक साइन करके दे रहा हूँ, आज कौन सा तारीख है, जो भी तारीख हो, मान के चलो आज तीस तारीख है, तीस तारीख नहीं है बट फिर भी तीस जनवरी है, ठीक है। तीस जनवरी को मैंने एक चेक फाड़ के दिया तो ये तीन महीने तक ही वैलिड रहेगा। उसके बाद तीस जनवरी के डेट से तीन महीने क्रॉस हो गए ना, तो फिर वो चेक कुछ काम का नहीं है, सिर्फ कागज का टुकड़ा है। तो तीन, अच्छा ये छः महीने कब था, दो हज़ार बारह से पहले, एक अप्रैल दो हज़ार बारह से पहले छः महीने चलता था, तीन महीने। अब ये चेक क्या हो गया, बासी हो गया। तो बासी के लिए अंग्रेजी में एक शब्द है स्टेल, तो इस टाइप के चेक को स्टेल चेक बोलते हैं। क्या बोलते हैं, स्टेल चेक। अब शायद हिंदी में वही होता होगा, मतलब गतावधि, स्टेल चेक बोला जाता है। तीन महीने अगर गुजर जाए तो बासी हो गया, स्टेल चेक बोलते हैं उसको, ठीक है। <coughs> Sorry, repo rate, reverse repo rate और बैंक स्टेट बैंक रेट कौन तय करता है, सब आरबीआई तय करती है। रेपो रेट क्या होता है, देखो रेपो रेट वो रेट होता है जिस रेट से आरबीआई बैंकों को लोन देती है। रिवर्स रेट अपोजिट है, जिसमें वो रेट जिसमें बैंक वाले आरबीआई को लोन देंगे, और बैंक रेट वो रेट होती है जिसमें आरबीआई बैंकों को लोन देती है। तो सर अंतर क्या हुआ, वो अंतर जानने के लिए आपको इकोनॉमिक्स पढ़ना पड़ेगा, यहाँ पे नहीं बता सकता, आरबीआई सेट करती है। भारतीय के बैंकिंग क्षेत्र में आईएमपीएस का पूर्ण रूप क्या है, तीन चीजें आपको देखने को मिलेंगी, N E F T, R T G S, I M P S. National electronic fund transfer, real time gross settlement, immediate mobile payment service ही है कहता हाँ, इमीडिएट मोबाइल पेमेंट सर्विस, ठीक है।
एनईएफटी में क्या होता है, हर दो दो घंटे में एक स्लॉट बनता है, दो से तीन घंटे के बीच में एक स्लॉट बनता है, एक बैच बनता है। अगर आप चेक काट के दिए और एनईएफटी लिखे तो वो दो से तीन घंटे में पूरा पेमेंट हो जाएगा। अगर वर्किंग डे है तो दो से तीन घंटे में पेमेंट हो जाएगा। हर दो तीन घंटे में एक बैच बनता है, उसमें एक एक बैच में पूरा क्लियर होता जाता है पेमेंट, ठीक है। एनईएफटी में इसमें अमाउंट का कोई लिमिट नहीं होता, ठीक है, अमाउंट का कोई लिमिट, नो लिमिट, कोई लिमिट नहीं होता, ठीक है, एनईएफटी में। मतलब आप एक लाख का भी चेक कटोगे हो जाएगा, दस लाख का चेक कटोगे तो भी एनईएफटी कर सकते हो। लेकिन आरटीजीएस में लिमिट होता है। क्या लिमिट होता है? मिनिमम दो लाख रुपए होने चाहिए, दो लाख या दो लाख से ऊपर का चेक रहेगा तो आप आरटीजीएस करा सकते हो। तो सर दोनों में अंतर क्या हुआ? दोनों जब पेमेंट हो रहा है, पेमेंट हो रहा है, लेकिन आरटीजीएस में लिखा हो ना रियल टाइम, तुरंत का तुरंत पेमेंट होगा। आरटीजीएस काटे वो बैंक में एंट्री हुआ, तुरंत पैसा कट जाएगा, ठीक है। तो आरटीजीएस और एनईएफटी में डिफरेंस समझ आया, इसमें तुरंत पेमेंट हो जाता है, इसमें दो तीन घंटे के बैच में बनता है, इसमें <clears throat> कोई लिमिट नहीं है, लेकिन इसमें लिमिट है कम से कम दो लाख रुपए। आप दस दस बीस बीस रुपए के लिए तुरंत तुरंत पेमेंट करवाओगे बैंक वाले नहीं। आईएमपीएस क्या है? तो इमीडिएट, ये भी इमीडिएट पेमेंट सर्विस है, लेकिन कैसा मोबाइल वाला। आईएमपीएस में भी पैसा ट्रांसफर हो जाता है, इमीडिएटली होता है, जैसे आरटीजीएस में होता है वैसे आईएमपीएस में। लेकिन आईएमपीएस बोल के आप चेक नहीं काटते, आरटीजीएस एनईएफटी बोल के काटते हो। कौन सी मनी ट्रांसफर चौबीस सात तीन सौ पैंसठ पैसे ट्रांसफर करने की अनुमति देता है? आरटीजीएस की एन, ये आईएमपीएस देखो, क्योंकि आईएमपीएस ना मोबाइल से भी हो जाता है, ठीक है, बाकी सब तो हाँ ये आपका आईएमपीएस होगा, क्योंकि आरटीजीएस या एनईएफटी ना वर्किंग डे चलते रहता है तब होता है। आईएमपीएस मोबाइल से तुरंत को चक के कर सकते हो ऑनलाइन बैंकिंग के थ्रू। आईएफएससी कोड जो होता है ना, इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम कोड, ये हिंदी में देख लेना, इंडियन का भारतीय, फाइनेंशियल का वित्तीय, इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम मतलब प्रणाली, कोड मतलब कोड, भारतीय वित्तीय प्रणाली कोड। कॉपरेशन शब्द को ऑपरेरी शब्द से बना है, जो कि एक कैसा शब्द है? लेटिन शब्द है। ये आपका 500 ऑब्जेक्टिव हुआ खत्म। ये कौन सा आ गया? ठीक, ये कुछ और क्वेश्चन है। ये आपके टोटल 10 वीडियो और 10 वीडियो में 500 ऑब्जेक्टिव सीरीज आपके खत्म हो चुके हैं। इसको रिवाइज करिए, लास्ट टाइम में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ही काम आते हैं। और अब अगर आपका कॉन्फिडेंस डोलने लग रहा होगा कि पहले सोचोगे आप टॉप करूंगा टॉप करूंगा, अब फिर धीरे धीरे टॉप की श्रेणी से बाहर जा रहे हो, फिर धीरे धीरे लगेगा कि नहीं अगले एग्जाम में देखेंगे, मत देखो अगले एग्जाम में, देख भी नहीं पाओगे। इतने अच्छे पद, इतने अच्छे पोस्ट मिला हुआ ना, कोई रिजर्वेशन नहीं है, तो जिनको रिजर्वेशन मिलता तो उनके लिए तो बेनिफिट नहीं मिल पाएगा इसमें। लेकिन जो ओबीसी कैटेगरी के लड़के हैं, लड़कियों को तो रिजर्वेशन मिलता है तो बहुत फ़ायदा मिलता है। जो लड़के हैं ओबीसी के और जो जनरल के मेल हैं, ओबीसी मेल और जनरल मेल, इन दोनों के लिए बेटा इससे अच्छा अपॉर्चुनिटी नहीं मिलेगा, मतलब नहीं मिलेगा, ठीक। तो अपना पूरा जोर लगा दो। और मैं बोल रहा हूँ तीन चार दिन बचे होते हैं ना, क्या सिर्फ आप ही के मन में प्रेशर आता है? आप ही बस एक इंसानी दिमाग है आपके पास और किसी के पास नहीं है, सबके मन में प्रेशर आता है, मेरे मन में भी आता है।
ठीक है, चाहे पढ़ने को लेकर हो, पढ़ाने को लेकर हो, कोर्स खत्म कराने को लेकर, सबको लेकर। अब इतने बच्चों को पढ़ाते हैं, हज़ार दो हज़ार, सबकी अपनी अपनी डिमांड होती है, सर अभी कोर्स खत्म, सब अभी ये ये। तो मैं अपने हिसाब से कराता हूँ जो मुझे लगता है बाकी के लिए बेस्ट हो, लेकिन हज़ार लोग को अलग अलग हज़ार तरीके लगेंगे बेस्ट। तो इतने प्रेशर प्रेशर तो फिर किसकी कमी नहीं है, फिर हमारा प्रेशर हैंडल करके देख लो, आपको अपना कम, अपना दुख कम लगने लग जाएगा। दो तीन दिन जितना भी बचता है, एक दिन भी बचता है ना, अपना बेस्ट देने का प्रयास करना। हारे जीते बात की बात होता है, ठीक है। कोई भी युद्ध, उस युद्ध का पहला नियम होता है, कोई खेल उसका पहला नियम होता है, कोई रेस उसका पहला नियम होता है, उसको रेस को कंप्लीट करना, उस खेल को खेलना, उस युद्ध को लड़ना। जीतना जरूरी नहीं है, पहले लड़ना जरूरी है। तो लड़िए आप, ठीक है। लास्ट में एक दो दिन जितने समय बचे, एक घंटे दो घंटे बचे, उस एक दो घंटे को भी यूटिलाइज करो, ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स खींचने की कोशिश किया करो। अभी हो सकता है आपके मन में टॉप वाला माइंड बाहर हो गया होगा, लेकिन दो सौ, दो सौ या तीन सौ जितने भी पद हैं उसके लिए आप टॉप करने का सोचो ना, क्या है सोचते, मतलब उसमें सिलेक्शन लेने का सोचो, टॉप करने का भले मत सोचो, ठीक है। और कोई सेवा मेरे लायक हो तो मुझे बताइएगा, कमेंट्स बॉक्स में लिख के भेज दीजिएगा। चलिए, बेस्ट ऑफ लक एग्जाम के लिए। अब ये कोऑपरेटिव से रिलेटेड शायद आखिरी वीडियो होगी दसवां पार्ट, फिर मिलते हैं एग्जाम के बाद या एग्जाम के दिन। चलिए, धन्यवाद।